हेलो माय डियर फ्रेंड, मैं a.p.vishwakarma और आपका स्वागत है हमारे चैनल SMM HAAT में। और आज का जो है video बहुत इंटरेस्टिंग होने जा रहा है, इंफॉर्मेटिव और वेरी यूजफुल होने जा रहा है। माय डियर फ्रेंड, हम जिस दुनिया में रहते हैं यहाँ दुनिया वाले आप में कमी निकालेंगे। आप कितना भी अच्छा काम करें, आप में सब कमी ढूंढेंगे, आपकी असफलता में सब खुश होंगे। आप कोई कदम बढ़ाएंगे आपको लेग पुल करने के लिए तैयार रहेंगे। अगर आप कलेजा भी निकाल के दीजिएगा तो सामने वाला उसमें भी डिमेरिट निकालेंगे कि नहीं ये सही नहीं है, ये ओरिजिनल कलेजा नहीं है। इसलिए आपको उसका चिंता नहीं करना है, आपको अपने सफलता की ओर बढ़ते रहना है और किसी की परवाह नहीं करना है। बिल्कुल अपने कदम बढ़ाते रहिए और डेवलपमेंट करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, आपको सफलता कदमों को चूमेगी। हमारे इसी दुनिया में क्या हमारे देश में महात्मा गांधी को नहीं गोली मार दिया गया? क्या इंदिरा गांधी को नहीं मार दिया गया? क्या राजीव गांधी को नहीं मार दिया गया? अगर इतिहास के पन्नों में जाए तो क्या ईसा मसीह को नहीं सूली पर चढ़ा दिया गया? क्या सुकरात को जहर नहीं दे दिया गया? क्या मीरा को जहर नहीं दे दिया गया? तो बहुत सारे उदाहरण पड़े हुए हैं, आप सबको खुश नहीं कर सकते हैं। दुनिया वाले ये काम है, आप में कमी निकाले, आप में निगेटिविटी ढूंढे, और दुनिया गिरगिट की तरह रंग बदलती भी है। अगर आप असफल रहेंगे तो कह रहा पूरा दुनिया कहे कि नहीं नहीं ये तो हम जान रहे थे कुछ नहीं करेगा ज़िंदगी में, ये बेकार है, बर्बाद है। लेकिन जैसे ही आप सफल होते हैं लोग गिरगिट की तरह रंग बदलते हैं, कहता है नहीं हम तो कह रहे थे ज़िंदगी में जरूर कुछ करेगा, और देखिए किया। मतलब जैसे ही आप सफल होते हैं तो लोगों की राय भी बदल जाती है। इसलिए आपको इसको बिल्कुल चिंता नहीं करना है, और आपको अपना काम करते रहना है और बिल्कुल कॉन्फिडेंस के साथ आगे बढ़ते रहना है, क्योंकि दुनिया में दुनिया वाले काम है आप में कमी निकालना, आप में गलत बात को निकालना, आप में त्रुटि ढूंढना, इसी के लिए दुनिया वाले हैं ही। अब एक कहानी से आप थोड़ा देखिए, समझिए, हम आपको जो बात कहना चाहते हैं हो सकता है इस कहानी से क्लियर हो जाए। एक बार शंकर भगवान पार्वती सोचे कि हम लोग एक बार चलते हैं धरती पर, देखते हैं कैसा हालात है, क्या माहौल है, क्या उन लोगों का अभी पूजा पाठ के प्रति या कैसा उन लोगों का विचार व्यवहार है। तो उन लोग इंसान के रूप धर के शंकर जी, पार्वती जी और उनका सवारी जो है, जो बसहा बैल, अपना तीनों धरती पर आए और इस तरह से गांव से गुजरने लगे। तो शंकर जी बोले कि हम तो चूंकि जेंट्स हैं तो हम तो चल लेंगे, तुम बसहा बैल पर बैठ जाओ सवारी पर, और हम पैदल चलते हैं, बातचीत करते करते चलेंगे। तो जब गांव से गुजर रहे थे तो जो गांव वाले देख रहे थे वो कमेंट पास कर रहे थे कि देखिए क्या जमाना आ गया, एक औरत जो है सवारी पर बैठ के जा रही है और उसका हस्बैंड जो है साथे साथे पैदल जा रहा है। क्या निर्लजता का जमाना आ गया, बताइए। तो चूंकि भगवान थे वो समझ गए। तो आगे क्या किए, जब अगला गांव में प्रवेश किए तो बोले पार्वती जी को कि आप तुम उतर जाओ, हम बैठते हैं, तुम मेरे साथ पैदल चलो। तो दूसरा गांव में जाने लगे तो वहां देखे गांव वाले बोल रहे हैं, दूर से कमेंट पास कर रहे हैं, आपस में बात कर रहे हैं कि देखो कैसा बेशरम मर्द है, अपनी बीवी को पैदल ले जा रहा है, अपने खुद घोड़ा पर बैठ के जा रहा है, सवारी में बैठ के जा रहा है। तो भगवान थे, समझ गए। तो वो क्या किए, अगला जब तीसरा गांव आया तो बोले कि नहीं, तुम ऐसा करते हैं कि हम लोग दोनों बैठ के चलते हैं। तो तीसरा दोनों सवारी पर बैठ गए, बसा बैल पर लगे तीनों पार होने, दोनों पार होने लगे अपने सवारी पर बैठ के। तो गांव वाले बोल रहे हैं तीसरा गांव में कि देखो एक निरीह प्राणी है, एक सवारी है और दो इतना भारी भरकम आदमी बैठा हुआ है, क्या जमाना आ गया, मैंने थोड़ा सा भी इन लोगों को दया नहीं है, एक निरीह प्राणी पर बैठ के जा रहा है। तो वहां भी कमी निकाले भगवान में। तो भगवान सोचे कि सही कह रहा है। तो चौथा गांव स्टार्ट करने के पहले, शुरू होने के पहले वो लोग उतर गए, बोले कि नहीं हम लोग ऐसा करेंगे कि हम लोग दोनों पैदल चलेंगे और सवारी भी साथ साथ चलेगा मेरा बसा बैल। तो चौथा गांव में जब जाने लगे तो लोग कमेंट कर रहे हैं कि देखो दोनों कितना गधा है, दोनों कितना बोका है, कितना बेवकूफ़ है, जब सवारी है तब हम लोग पैदल जा रहा है, ऐसा कहीं होता है। तो मेरा ये कहानी का सार ये था माय डियर फ्रेंड कि आप कुछ भी करेंगे दुनिया में आपको सिर्फ कमी निकालेंगे, आप में त्रुटि निकालेंगे, आपकी खामी गिनाएंगे, इसके सिवा दुनिया वाले कोई काम नहीं। और आपको अपना कदम बढ़ाते रहना है और सफलता की ओर चलते रहना है। और एक दिन आएगा जब आप सफलता के मुकाम छुइएगा। आप कभी भी दुनिया की परवाह न करें। ये सबसे बड़ा रोग है कि क्या कहेंगे लोग, सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग, इसको आप छोड़ दीजिए, नहीं तो आप कुछ नहीं कर पाइएगा, क्योंकि ये दुनिया ऐसी ही है। अगर आप कुछ कर गए तो गिरगिट की तरह रंग बदल देंगे कि नहीं हुई तो ठीक है, हम तो कर रहे थे, कुछ करेगा, इसलिए इसकी परवाह नहीं करना है। I hope my dear friend आपको video अच्छा लगा होगा। हम जिस बात को समझाना चाह रहे थे video अच्छा लगा होगा। अगर video अच्छा लगा तो हमारे चैनल SMM HAAT को आप सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको नए video का नोटिफिकेशन मिल जाए, और video को अधिक से अधिक लाइक करें, video को शेयर करें। instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ भी हमको आप फॉलो कर सकते हैं और वहाँ भी आप कुछ मैसेज दे सकते हैं, कुछ पूछ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना ओपिनियन दीजिए, कुछ पूछिए, कुछ सलाह दीजिए। आपका एक एक ओपिनियन का मोस्ट वेलकम हमारे चैनल में। और आज के video में इतना ही। तब तक जुड़े रहिए आप हमारे चैनल SMM HAAT से और देखते रहिए एक से एक motivational videos, sales and marketing के रिगार्डिंग वीडियोस। आज के video में इतना ही, मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए बाय बाय।